Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस प्रॉब्लम में हमें दिया गया है कि एक स्मॉल एम मास का एक ब्लॉक है, जिसको कि एक कैपिटल एम मास के वेज के टॉप पर से उसको रिलीज किया जाता है। हमें, हमसे पूछा जा रहा है कि जब ये स्मॉल एम मास का जो ब्लॉक है वो वेज के बॉटम मोस्ट पॉइंट पे पहुंचेगा तो वेज का जो है displacement कितना होगा हॉरिजॉन्टल ग्राउंड पे, ठीक है। तो और हमें ये भी दिया गया है कि फ्रिक्शन जो है एब्सेंट है, यानी कि फ्रिक्शनलेस सरफेस है। फ्रिक्शनलेस सरफेस, अब हम अगर देखें तो फाइनली क्या सिचुएशन होगा, इसको ड्रॉ करने की कोशिश करें। फाइनली जो है, फाइनली इस तरह, बल्कि मुझे इस तरह से ड्रॉ करना चाहिए कि इनिशियली ये सिस्टम है, फाइनली जो है ये इधर कहीं पहुंच गया है और ये जो ब्लॉक है वो यहाँ कहीं है, ठीक है। ये हमारा सिचुएशन है। अब हम अगर देखें यहाँ पर तो इस एज का जो है मूवमेंट इतना हुआ है, इसको बोल देते हैं एक्स, ठीक है। अच्छा, इसको जो है, इसको ये अगर ये रुका होता तो केवल यहाँ से यहाँ तक इसका displacement होता, लेकिन क्योंकि ये चल चुका है इसलिए इसका जो displacement है, अच्छा ये अगर h है तो इस ट्रायंगल में हम क्या कर सकते हैं, हम ट्रायंगल में लगा सकते हैं साइन थीटा, बल्कि यहाँ पे अगर हम tan थीटा लगाएं तो tan थीटा इक्वल टू हो जाएगा परपेंडिकुलर बाई बेस, परपेंडिकुलर हमारा h है, b हमें नहीं मालूम है, तो b इक्वल टू हो जाएगा h, sorry b equal to हो जाएगा h cot थीटा, यानी कि हमें इसका बेस का लेंथ क्या मालूम है, h cot थीटा मालूम है, ठीक है। तो अगर ये जो वेज है वो रेस्ट पे रहता तो इस ब्लॉक का x में displacement जो है वो केवल और केवल h cot थीटा होता, लेकिन लेकिन ये जो ब्लॉक जब नीचे जा रहा होता है तो ये हमारा वेज भी मूव कर जाता है, इसलिए जो है h cot थीटा उसका displacement ना होकर कुछ और होगा। और वो कितना होगा, क्योंकि ये जो है h cot थीटा है, ठीक है। अच्छा, अब हम अगर देखें तो ये कहीं यहाँ पे है, ठीक है। तो इसको मैं ढंग से ड्रॉ करूं तो डिस्प्लेसमेंट जो है ब्लॉक का इतना हुआ है, ठीक है ये। अच्छा, हमारे पास इस ब्लॉक का, सॉरी वेज का जो बेस है वो एच कॉट थीटा है, ठीक है, और इतना जो डिस्टेंस है ये एक्स हमने माना है, तो ये कितना हो जाएगा h cot theta minus of x, ठीक है। तो हमें जो कोऑर्डिनेट सिस्टम हमें क्वेश्चन में दिया गया है उसके हिसाब से अगर मैं लिखूं तो S displacement of displacement of block कितना हुआ, displacement ऑफ ब्लॉक हुआ h cot theta minus x i cap, ठीक है। और displacement ऑफ वेज कितना हुआ equals to minus of x i cap, ठीक है, इतना हुआ है। अच्छा, हम ये देख रहे हैं कि हमें दिया गया है कि फ्रिक्शनलेस सरफेस है, यानी कि एक्स एक्सिस के अलोंग जो है नेट फोर्स जो है हमारा जीरो है। तो इस सिस्टम पे अगर हम देखें, अगर हम ब्लॉक और वेज को सिस्टम ले लें तो हमारे सिस्टम पर एक्स एक्सिस के अलोंग नेट फोर्स जीरो है नेट, और, और हम देख रहे हैं कि इनिशियली जो है सारा सिस्टम हमारा रेस्ट पे है, यानी कि हमारा जो CENTRE OF MASS है, क्योंकि नेट फोर्स यहाँ पे एक्स एक्सिस में कुछ नहीं है, जीरो है, तो CENTRE OF MASS मूव नहीं करेगा, यानी कि उसका नेट डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा, चाहे कितना भी डिस्प्लेसमेंट वेज और ब्लॉक का हो जाए। तो नेट डिस्प्लेसमेंट हम जीरो करेंगे तो लिखेंगे net displacement, S P L A C E M E N T, net displacement of centre, centre of mass of the system, of the system ये कितना होगा, M one R one plus M two R two divided by total mass M one plus M two equal to, इसको जीरो होना है क्योंकि हमारे पास नेट एक्सटर्नल फोर्स जीरो है और इनिशियली जो है ये रेस्ट पर था तो ना एक्सेलरेशन है ना वेलोसिटी देने वाला कोई है, तो CENTRE OF MASS का नेट डिस्प्लेसमेंट होना है जीरो। हमें लेट्स से कि एम वन जो है वो ब्लॉक का मास है, उसको मैं एम लिख देता हूँ, एम टू जो है वो वेज का मास है, उसको वो कैपिटल एम दे रखा है। तो अगर हम वैल्यूज को इसमें पुट करें तो एम वन की जगह एम रख दिया, आर वन जो है या फिर एस बी जो है, यही तो आर वन है हमारा, R one vector equal to this, और ये हमारा आर टू वेक्टर है इक्वल टू एस वेज, तो एम वन आर वन रख देंगे H cot theta minus x plus of m times minus of x equals to zero होना है, ठीक है। तो x जो है x इक्वल्स टू हो जाएगा m h cot theta divided by m plus m. तो इस तो हमारा ये सॉल्यूशन हो गया, यानी कि जब तक जो जब तक हमारा ब्लॉक जो है वेज के बॉटम पॉइंट तक आएगा तब तक वेज का displacement जो है m h cot theta divided by m plus m हो जाएगा, क्योंकि अच्छा हमारा जो वेज है उसका y या z में कोई displacement नहीं होना है, तो नेट displacement उसका यही हो जाएगा। तो ये हमारा आंसर हो गया।